इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे किचिन वेट से मिथिन गैस बनाई जा सकती है घर पर ही मेरा ए वीडियो पुरा देखिए दोस्तों के साथ शेर कीजिए धन्यवाद दोस्तों एक प्लास्टिक कंटेनर लेंगे उसे हम ड्रिल के जरे फोल बारा देंगे फिर वहाँ पर ब्लू के जरीए प्लास्टिक पाइफ लगाएंगे इस डिबे में गाय का गोबर है वह हमने पानी मिक्स करके एक महिने तक रखा है क्योंकि गाय के गोबर में मैंतोजनी बैक्ट्रिया डेवलोप होते हैं और मैंतोजनी बैक्ट्रिया डेवलोप एक महिने में आउते हैं और मैं तो जने बैक्ट्रिया सी विदिन बन पाती हूँ सबजी और टामाटो को हम अच्छे से मिक्स करेंगे मिक्चर को कंटेरनर में डालेंगे मिक्स की होएं सबजी को हम कंटेर में डालेंगे उसके बाद अच्छे सब्सक्राइब को अच्छे जोनी बैक्ट्रिया वाली गाया के बोबर को कंटेरनर में डालके अच्छे से मिक्स करेंगे दोनों को घिलाएंगे और दस दिनों के लिए साइट में रख देंगे ताकि हमारा मिथन गैस तायार हो सके और हम उसे यूज कर सके हैं चलो अब हम इसे जाज कर देखते हैं वाकई में ये काम करता है या नहीं कंटेरनर के पाइप को गैस के बर्नर में लगा देंगे आपने देख लिया कि कैसे मिथन गैस काम करता है तो ये मेरा एक्स्प्रिमेंट घर पर जरूर बना के देखिए और सक्सेस होने के बाद क्रमेट में डाले करता है आपने के बाद करता है जय जुछल में लगा है तो मेरा यूडियो दोस्तों को साथ शेयर किजिए लाइक किजिए मेरा चैनल सब्सक्राइब किजिए धन्यवाद दोस्ते